जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स के F A eighteen super hornet block three aircraft का हाल ही में एक बहुत बड़ा हादसा हुआ। हादसे के बाद ऑस्ट्रेलिया द्वारा अपने हर एक F A eighteen एयरक्राफ्टों को ग्राउंडेड कर दिया गया है और फिलहाल इन एयरक्राफ्टों का जांच किया जा रहा है। और आज के इस वीडियो के पहले हिस्से में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से अब ये अमेरिका के F A eighteen super hornet aircraft एक ऐसा एयरक्राफ्ट बन चुका है जो आए दिन हादसे का शिकार बन रहा है और इससे किस तरीके से अब M M R C A tender में अमेरिका को बहुत बड़ा फर्क पड़ने वाला है। जबकि वीडियो के दूसरे हिस्से में भी ऑस्ट्रेलिया के बारे में ही बताऊंगा और आपको जान के हैरानी होगा कि ऑस्ट्रेलिया द्वारा चाइना के मंसूबे के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला किया गया, खास करके चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के ऊपर। और एक तरीके से देखे तो ऑस्ट्रेलिया द्वारा चाइना के ऊपर एक सैंक्शन लगाया गया, जिससे आने वाले समय में चाइना के इकोनॉमी तो तबाह होगा ही, साथ में चाइना जो ग्लोबल एम्बिशन को लेके आगे बढ़ रहा था उसे भी तबाह करना आसान होगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स के तरफ से अपने बेड़े के हर एक F A eighteen super hornet aircraft और जी ए एटीन ग्राउलर एयरक्राफ्ट को ग्राउंडेड कर दिया गया। और दोस्तों, ये डिसीजन ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स के तरफ से इसीलिए लिया गया क्योंकि एम्बली एयरबेस में एक F A eighteen aircraft अचानक हादसे का शिकार हो गया और प्रिकॉशनरी मेजर लेते हुए एयरक्राफ्ट को ग्राउंडेड किया गया ताकि दूसरे एयरक्राफ्टों में ऐसा हादसा ना हो। इवन ये हादसे का कारण क्या है उसको भी जांचने के लिए ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स की तरफ से जांच शुरू कर दिया गया है और ये भी जानने का प्रयास किया जा रहा है कि क्या ऐसा ही कुछ दूसरे एयरक्राफ्टों के साथ हो सकता है। दोस्तों, 8 तारीख के दिन दोपहर को एक F A eighteen twin seated aircraft take off के दरमियान हादसे का शिकार हुआ, जबकि एयरक्राफ्ट ने टेक ऑफ भी नहीं कर पाया था। और दोस्तों, एयरक्राफ्ट में सवार दोनों पायलट ने ही सफलतापूर्वक अपने आप को एयरक्राफ्ट से इजेक्ट कर लिया था, जबकि बिना पायलट के यह एयरक्राफ्ट टेक ऑफ रनवे में थोड़ी दूर आगे जाके धराशायी हो गया था। फिलहाल ये एयरक्राफ्ट छह अन्य एयरक्राफ्टों के साथ एक ट्रेनिंग एक्सरसाइज के लिए बेस से टेक ऑफ कर रहा था, जबकि दोस्तों आपको जान के हैरानी ये भी होगा कि टेक ऑफ के दरमियान जो एयरक्राफ्ट हादसे का शिकार हुआ था उस एयरक्राफ्ट में एम वन ट्वेंटी एमरैम और एम नाइन साइड वाइंडर जैसे मिसाइल भी लदा हुआ था, जबकि फ्यूल टैंक और एयर टू एयर एक्सरसाइज के लिए अन्य इलेक्ट्रॉनिक पॉड्स भी लगा हुआ था। और ये हादसा बड़ा रूप भी ले सकता था, जबकि ऐसा भयानक कोई रूप इसने नहीं लिया। दोनों पायलट जो एयरक्राफ्ट में सवार थे दोनों ही सफलतापूर्वक इजेक्ट किए हैं और दोनों फिलहाल सेफ है। दोस्तों, ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स के एमरेली एयरबेस में 2012 से ही F A eighteen aircraft operational है और ऑस्ट्रेलिया के 24 F A eighteen और 12 जी ए एटीन ग्राउलर एयरक्राफ्ट सबके सब इसी एयरबेस में तैनात है। जबकि 2018 में भी इसी एयरबेस में एक ग्राउलर एयरक्राफ्ट भी हादसे का शिकार हुआ था और अब फिर से और एक बार हादसा ये दर्शा रहा है कि एयरक्राफ्टों में जरूर कुछ खामियां होगा। दोस्तों, क्या कारण है इस एयरक्राफ्ट के हादसे का, इसका तो फिलहाल जांच चल रहा है, लेकिन माना जा रहा है कि ये हादसे आने वाले समय में अमेरिका को बहुत बड़ा नुकसान देगा और ये नुकसान है बोइंग कंपनी के फ्यूचर टेंडर को लेके। आप सब लोगों को पता ही होगा कि इंडिया द्वारा 114 फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदने के लिए एक टेंडर का इशू किया गया था, जिसे हम M M R C A two point टेंडर के नाम से जानते हैं, जबकि हाल ही में नेवी द्वारा जो छत्तीस एयरक्राफ्ट खरीदने का बात कहा गया है, वो भी इस टेंडर के साथ जोड़ने का बात कहा गया है। ऐसे में अब अंदाजा लगाया जा रहा है कि इंडिया द्वारा एक ही कैटेगरी के करीबन डेढ़ सौ एयरक्राफ्ट खरीदा जाएगा, जो अपने एयरफोर्स और नेवी में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। और इसी वजह से अब माना जा रहा था कि ऐसे एयरक्राफ्ट को चुना जाएगा जो कैरियर बॉर्न और एयरफोर्स के ग्राउंड बेस्ड ऑपरेशनों को अंजाम दे पाए। और इन एयरक्राफ्टों में प्रमुखता F A eighteen super hornet block three और फ्रांस के डेसॉल एविएशन के राफेल एयरक्राफ्ट को दिया जा रहा था। और दोस्तों, ये हादसा अब अमेरिका के लिए बड़ा झटका इसीलिए भी है क्योंकि इस टेंडर में अमेरिका द्वारा F A eighteen super hornet block three के अलावा ऐसा कोई भी एयरक्राफ्ट का पेशकश नहीं किया गया जो नेवी और एयरफोर्स दोनों में ही इस्तेमाल हो सके। नेवी के लिए तो अमेरिका की तरफ से एफ थर्टी फाइव को कई बार पेशकश किया गया था, लेकिन अमेरिका के एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को इंडियन एयरफोर्स में शामिल किया जाएगा ऐसा कोई भी संकेत अब तक नहीं मिला है और ना ही एम एम आर सी ए के टेंडर में एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्ट को एक कंटेंडर हिसाब से माना जाता है। तो दोस्तों, ऐसे भी F A eighteen super hornet को लेकर अमेरिका को एक्सपोर्ट मार्केट में इतना ज्यादा सफलता नहीं मिला और उसके बाद एक के बाद एक ऐसा हादसा इन एयरक्राफ्टों को फ्यूचर में अमेरिका के लिए चिंता का विषय बना सकता है और बड़े बड़े टेंडरों के मामले में अमेरिका को बड़े नुकसान झेलना पड़ सकता है। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं कि किस तरीके से ऑस्ट्रेलिया द्वारा चाइना के सपने को चूर चूर कर दिया गया और कैसे ये आने वाले समय में चाइना के इकोनॉमी के ऊपर बहुत बड़ा असर डालेगा। आप सब लोगों को पता ही होगा कि चाइना द्वारा महामारी फैलाने के बाद जब ऑस्ट्रेलिया के तरफ से इसे लेके इंडिपेंडेंट जांच का बात कहा गया तो चाइना इससे काफी चिढ़ गया। चाइना नहीं चाहता है कि उसके द्वारा फैलाया हुआ महामारी का इल्जाम उसके ऊपर आए, इसीलिए जांच के बात कहने पे चाइना द्वारा ऑस्ट्रेलिया के ऊपर एक्शन लेने का भी बात कह दिया गया था। पर इस बार एक्शन ऑस्ट्रेलिया द्वारा लिया गया और वो भी चाइना के dream project belt and road initiative के ऊपर। मंगलवार के दिन ऑस्ट्रेलियन पार्लियामेंट में एक लेजिस्लेशन पास किया गया जिसके तहत पार्लियामेंट द्वारा फेडरल गवर्नमेंट को यह हक दिया गया है कि अब फेडरल गवर्नमेंट ऐसे किसी भी डील या इनिशिएटिव को रद्द कर सकता है जो नेशनल इंटरेस्ट के खिलाफ है। और दोस्तों, ये अब चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के पैसिफिक के अंदर खात्मे का पहला सिग्नल है। दोस्तों, इससे कैसे बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के ऊपर झटका लग सकता है, आपको जान के हैरानी होगा कि ऑस्ट्रेलिया फेडरल गवर्नमेंट के बिना परमिशन के ऑस्ट्रेलिया के दूसरे सबसे बड़े राज्य विक्टोरिया द्वारा चाइना के साथ बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत एक समझौता किया गया था और अब ये नया लेजिस्लेशन के तहत स्कॉट मॉरिसन के गवर्नमेंट और ऑस्ट्रेलिया के पार्लियामेंट द्वारा इस डील को रद्द किया जा सकता है। दोस्तों, इससे चाइना काफी ज्यादा भड़का हुआ है, खास करके इसीलिए क्योंकि हर एक देश के द्वारा चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को शक के नजर से तो देखा जा रहा था, लेकिन कुछ प्रमुख देशों के द्वारा उठाया गया कदम के बाद चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव एक के बाद एक देश में फेल हो रहा है। सबसे पहले बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को चैलेंज किया गया भारत के द्वारा, जब बार बार चाइना और अन्य चाइना के गुलाम देशों के द्वारा भारत को बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में इन्वाइट करने के बावजूद भारत द्वारा इस प्रोजेक्ट को मान्यता नहीं दिया गया।
इवन चाइना के कुछ प्रोजेक्टों को तो भारत द्वारा इलीगल और भारत के सॉवरेंटी के खिलाफ भी बताया गया, जबकि महामारी फैलाने के बाद चाइना के करतूतों का पोल जिस तरीके से भारत द्वारा खोला गया, उसके बाद कई सारे देशों का नजर भी अब खुल चुका है और उनके द्वारा भी चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव या फिर डेट ट्रैप के इस नीतियों के खिलाफ अपने देश में एक के बाद एक बिल लाया जा रहा है। सबसे पहले चाइना को अफ्रीकी देशों में 10 से 15 बिलियन डॉलर का बड़ा झटका मिला जब कुछ देशों के द्वारा चाइना फंडेड प्रोजेक्टों को रद्द किया गया। उसके बाद मालदीव जैसे देशों के द्वारा भी चाइना के डेट ट्रैप से बाहर निकलने के लिए भारत का सहारा लिया गया और फिर ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका जैसे देशों के गठबंधन बनाते हुए अब सुनने को यह भी आ रहा है कि चाइना के डेट ट्रैप से इन छोटे छोटे देशों को बाहर निकालने के लिए इन गठबंधनों के इनिशिएटिव से एक नया इकोनॉमिकल प्रोजेक्ट लॉन्च किया जाएगा जो उन देशों को इन्वेस्टमेंट प्रदान करेगा जो चाइना के ये जाली फर्जी इन्वेस्टमेंट के तहत डेट ट्रैप के नीचे दबता जा रहा है। दोस्तों, चाइना के belt and road initiative Europe में भी पीछे पड़ चुका है। एक तरीके से देखें तो यूरोप के देश द्वारा अपना हाथ चाइना के हर एक फंडेड प्रोजेक्ट से बाहर निकाल लिया गया और भारत द्वारा भी साफ कर दिया गया है कि चाइना भारत में इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता, चाहे वो किसी चाइनीज कंपनी के द्वारा हो या फिर चाइना सपोर्टेड किसी दूसरे देश के कंपनी के द्वारा हो। उसके ऊपर चाइना के प्रोडक्ट भारत में जिस तरीके से बॉयकॉट हुआ है, उससे आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि इस साल चाइना को कितना बड़ा इकोनॉमिकल नुकसान हुआ। और चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के खिलाफ स्कॉट मॉरिसन के तरफ से भी कई बार बयान दिया जा चुका है। स्कॉट मॉरिसन और उनके पार्लियामेंट द्वारा लिया गया ये इनिशिएटिव अब चाइना के जो सपना था उसे चूर चूर करने में इतना ज्यादा मददगार होगा कि चाइना अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को पाकिस्तान और चाइना के अंदर ही रखने पे मजबूर हो जाएगा और कोई सा भी देश आने वाले समय में इन प्रोजेक्टों में इंटरेस्टेड नहीं होगा। दोस्तों, मैं ये इसीलिए भी कह रहा हूँ क्योंकि जब कोई बड़े देश के तरफ से किसी बड़े प्रोजेक्ट के ऊपर सवाल उठाया जाता है और बड़े इन्वेस्टमेंटों को रिजेक्ट किया जाता है तो छोटे देशों के द्वारा भी कई बार सोचा जाता है कि ऐसे प्रोजेक्टों में इन्वेस्टमेंट किया जाए या नहीं। जबकि बहुत सारे देश तो ऐसे भी होते हैं जो न्यूट्रल रहने के चक्कर में किसी भी देश के साथ आगे नहीं बढ़ता है, जिससे चाइना को एक तरीके से अपने प्रोजेक्टों में ही नुकसान होगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि चाइना इस प्रोजेक्ट को इकोनॉमिकल प्रोजेक्ट नहीं बल्कि अपना ग्लोबल इन्फ्लुएंस फैलाने का प्रोजेक्ट के तहत आगे बढ़ा रहा था और जिसके तहत चाइना अपने मिलिट्री इन्फ्लुएंस को भी कई सारे देशों में मजबूत कर रहा था। पर महामारी के दरमियान चाइना द्वारा चाला गया कुछ चालों के बाद ये पूरा दुनिया के सामने खुलासा हो चुका है कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव असल में एक धोखा है और चाइना इस धोखे के तहत छोटे छोटे देशों को अपना कॉलोनी बनाने के तहत आगे बढ़ रहा है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।